Good evening everyone, कैसे हैं आप लोग? Good evening guys. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं marathon of fundamental of nursing. Fundamental की जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, जितने भी क्वेश्चन हैं, चाहे आरएमएल हो चाहे राजस्थान सीएचओ हो, इन सब के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं उन सबको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। अच्छे लोग और अच्छी किताबें तुरंत समझ में नहीं आते, उन्हें पढ़ना पड़ता है। इस नए कोटेशन के साथ हम हमारा सेशन स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन आप सबके लिए, that is what, which type of solution cause water to shift from the cell to plasma. Cell to plasma. यहां एक बात समझिएगा, जो क्वेश्चन पूछा गया है आपसे वो क्या पूछा गया है, क्वेश्चन जो पूछा गया आपसे वो क्या पूछा गया है कि सेल से प्लाज्मा के अंदर फ्लूइड, कौन सा फ्लूइड शिफ्ट करता है। ये सेल है और प्लाज्मा, ठीक है। तो यहां से पूछा गया cell to plasma, option A alkaline, option B hypertonic, option C hypotonic, option D isotonic. चलिए बच्चों बताइएगा क्या होगा सही जवाब, what is the right answer. Which type of solution cause water to shift from cell to plasma. Cell से प्लाज्मा के अंदर यहां से फ्लूइड यहां कैसे जाएगा, सेल से प्लाज्मा में कैसे जाएगा? तो there is three types of fluid, isotonic fluid, second one is your hypotonic fluid, third one is your hypertonic fluid. तीन प्रकार के फ्लूइड होते हैं। आइसोटोनिक फ्लूइड वो फ्लूइड होते हैं जिनकी ऑस्मोलरिटी बॉडी फ्लूइड के इक्विवेलेंट होती है। दूसरा फ्लूइड जो होता है that is your hypotonic fluid, ऐसा फ्लूइड जिसकी ऑस्मोलरिटी फ्लूइड, अ, प्लाज्मा से या ब्लड से कम होती है। और तीसरा हाइपरटोनिक फ्लूइड। तो यहां ध्यान रखिएगा, हम जब शक्कर खाते हैं तो हमें प्यास ज्यादा लगती है, है ना बच्चों। तो जब ऑस्मोलरिटी बढ़ी हुई होगी तो क्या करेगा, वो सेल के अंदर से फ्लूइड को बाहर निकाल लेगा। तो what is the right answer, hypertonic fluid. तो जब भी हम हाइपरटोनिक फ्लूइड एडमिनिस्टर करेंगे तो सेल जो है, यहां एक बहुत प्यारा क्वेश्चन आपसे और भी पूछा जा सकता है, बहुत प्यारा क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि अगर किसी पेशेंट को हाइपरटोनिक फ्लूइड दिया जाएगा तो सेल के साइज में क्या परिवर्तन होगा। ये क्वेश्चन भी आपका जिपमेर के अंदर आ रखा है। तो बताइएगा बच्चों क्या होगा जवाब। यहां पर जो जवाब होगा सेल टू प्लाज्मा, तो आपका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, हाइपरटोनिक फ्लूइड। जो सही जवाब होगा वो होगा आपका hypertonic fluid. Is that clear?
चलिए गाइस, बिल्कुल कुछ लोगों ने जवाब दिया, बिल्कुल सही जवाब दिया, correct answer, very nice, B is the right answer, B बिल्कुल सही जवाब है, हाइपरटोनिक फ्लूइड। यहां दूसरा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्या होगा? देखो यहां पे यह भी पूछा जा सकता है, यहां से तीन क्वेश्चन बनेंगे। पहला जो सवाल कि अगर किसी पेशेंट को हाइपरटोनिक फ्लूइड है उसकी जगह हाइपोटोनिक फ्लूइड दिया जाएगा तो क्या होगा? अगर हाइपोटोनिक फ्लूइड दिया जाएगा तो क्या जवाब होगा? अगर हाइपर, हाइपोटोनिक फ्लूइड दिया जाएगा तो सेल की साइज में क्या वेरिएशन होगा? तो जब भी हाइपोटोनिक फ्लूइड देंगे तो सेल की साइज क्या होगी? बढ़ जाएगी। और हाइपरटोनिक फ्लूइड देंगे तो सेल से वो फ्लूइड को निकाल लेगी तो सेल श्रिंक हो जाएगी। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि क्या वेरिएशन आएगा हाइपोटोनिक एंड हाइपरटोनिक के अंदर एंड आइसोटोनिक के अंदर। तो तीनों बातें आपको एक ही क्वेश्चन से समझ में आ गई होगी। यहां से एक क्वेश्चन का उद्देश्य था कि आपको तीनों ही बातें अलग-अलग समझ में आ जाए। Good evening everyone, good evening everyone, सभी को गुड इवनिंग। चलिए अब बहुत अच्छा जवाब, बहुत अच्छा जवाब अनीता, सन्नी कौशिक, बहुत अच्छा जवाब। चलिए good, very nice, very nice. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है हमारा, 3 year old child is hospitalised for persistent vomiting. बहुत ही शानदार सवाल, एसिड बेस बैलेंस का। एक 3 साल का बच्चा है और उसे वॉमिटिंग हो रही है, उसे वॉमिटिंग हो रही है बच्चों, और अगर वॉमिटिंग हो रही है, नर्स मॉनिटर द चाइल्ड। बताइएगा बच्चों क्या जवाब होगा? Option A metabolic acidosis, option B metabolic alkalosis, option C diarrhoea, option D cholera. What is the correct answer? Will you tell me? बताइएगा बच्चों। चलिए कुछ लोगों का जवाब आया यहां पर, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस। बहुत शानदार जवाब, बहुत शानदार जवाब, very nice, very nice, ultimate, ultimate. देखिएगा बच्चों, यहां एक सिंपल सा कंसेप्ट बताता हूं। ये एक तराजू है जिसके अंदर एसिड और बेस हैं। ये एक तराजू है, एसिड और बेस है। आप अगर एसिड को बाहर निकालोगे, एसिड को बाहर निकालोगे तो बेस बढ़ जाएगा। अगर आप बेस को बाहर निकालोगे तो एसिड बढ़ जाएगा। Is that clear? तो बिल्कुल सही जवाब, बेबी को बेस पसंद है। जो बेस वाला भाग है, बेस वाला भाग जो स्टमक है, स्टमक से ऊपर एसिड, उसके नीचे जितने भी फ्लूइड है वो बेसिक बेसिक कंटेंट के होते हैं। तो जब भी वॉमिटिंग होगी तो एसिड बाहर आ गया तो बॉडी के अंदर क्या बढ़ेगा? बेस बढ़ेगा। और जब आपका कोलोस्टोमी इरिगेशन होगा, राइट, कोलोस्टोमी इरिगेशन होगा, बेस वाला भाग है और बेस वाला भाग है, बेस बाहर निकलेगा, बेस बाहर निकलेगा तो बच्चों क्या होगा, बॉडी के अंदर एसिड बढ़ेगा। तो कोलोस्टोमी है तो कोलोस्टोमी का जवाब क्या होगा, कोलोस्टोमी का जो जवाब होगा वो होगा मेटाबॉलिक एसिडोसिस। और जब आपका वॉमिटिंग का जवाब होगा सर मेटाबॉलिक एल्कलोसिस। बिल्कुल सही जवाब metabolic alkalosis. Very nice, very nice बच्चों, डिम्पल बहुत शानदार जवाब। चलिए वेरी नाइस। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट। तो इससे दो क्वेश्चन क्लियर हो गए, कोलोस्टोमी भी पूछा जा सकता है और वॉमिटिंग भी पूछा जा सकता है। तो जब भी याद रखिएगा कोलोस्टोमी इरिगेशन हो चाहे ड्यूडेनोस्टोमी हो, जब भी बेस की बात आती है, लोअर पार्ट की बात आती है, तो हम बेस को बाहर निकालते हैं और बेस को बाहर निकलेगा तो बॉडी के अंदर एसिड बढ़ेगा। बहुत शानदार, बहुत शानदार। चलिए अगली बात कर लेते हैं, the percentage of, percentage of water in the average adult human body. देखिए बहुत अच्छा सवाल है, बहुत शानदार सवाल है। कई लोगों के जवाब मेरे लिखने से पहले ही आ गए। बहुत ultimate, ultimate. Poonam Dhakad, Sumit, Mahendra Kumar, Pooja, Alisha Panchal, very nice. देखिए अगर हम बात करें कि ह्यूमन बॉडी के अंदर कितना होता है, बताइएगा बच्चों, तो टोटल बॉडी वेट का 60%। यहां एक बात समझिएगा, हर लाइन से क्वेश्चन बन सकता है। टोटल बॉडी वेट का कितना होता है? टोटल बॉडी वेट का बच्चों 60% होता है, 60% होता है। और ये 60% फ्लूइड जो है वो कितने भागों में बटा होता है? 60% तो किसके अंदर है? एक नॉर्मल एडल्ट के अंदर, that is in a normal adult. Normal adult के अंदर कितना होता है? तो नॉर्मल एडल्ट के अंदर बच्चों 60% होता है, 60% नॉर्मल एडल्ट के अंदर होता है। अब यहां पर एक बात समझिएगा, अगर यही पूछा जाता इन्फेंट के अंदर, यही क्वेश्चन होता इन्फेंट के अंदर, तो that is 80% of total body weight, 80% of total body weight, total body weight का 80% बच्चों के अंदर क्या होता है? फ्लूइड होता है। बहुत शानदार। चलिए दूसरा क्वेश्चन, अगर यही क्वेश्चन पूछा होता एल्डरली के अंदर, यही क्वेश्चन आपसे पूछा होता एल्डरली के अंदर कितना होता है, एल्डरली, यही क्वेश्चन होता है एल्डरली, तो आपका जवाब क्या होता? तो आपका जवाब होता 55%। कितना होता? तो आपका जवाब होता 55%। Is that clear? अब यहां तीसरा क्वेश्चन आपके लिए क्या बन सकता था? तीसरा क्वेश्चन ये बन सकता था, which have higher risk of fluid imbalance, adult, elderly और इन्फेंट।
एडल्ट, एल्डरली और इन्फेंट, क्या जवाब होता? तो ज्यादा जो सही करेक्ट आंसर होता कि मोर रिस्क, सबसे ज्यादा रिस्क जो होती दैट इज इन एल्डरली। और ये भी क्वेश्चन आपका बीएचयू के अंदर पूछा जा चुका है। तो बच्चों ये बात बहुत अच्छे से याद रखेंगे, बहुत शानदार जवाब। कई लोगों के आंसर 50% भी आ रहे हैं, बट अप्रॉक्स 55% एल्डरली, एल्डरली के अंदर जो होता है वो 55% होता है। चलिए गुड, बहुत शानदार जवाब, वेरी नाइस, वेरी नाइस। चलिए बहुत अच्छा जवाब, very nice. Dheeraj Yadav good evening, जय श्री राम। चलिए गुड, अगली बात सुनिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहां पर ये जो 60% है, राइट आंसर क्या है? 60%। यहां पर एक क्वेश्चन और ध्यान रखना, ECF and ICF, ECF ICF। ECF की बात करें तो that is extra cellular fluid, और आईसीएफ की बात करें इंट्रासेलुलर फ्लूइड। अब मुझे एक बात बताइएगा, दोनों में से ज्यादा क्या होता है? दोनों में से ज्यादा क्या होता है? बोलिएगा बच्चों, ज्यादा क्या होता है? ईसीएफ ज्यादा होता है या आईसीएफ ज्यादा होता है? कौन बताएगा? चलिए मंजू बिल्कुल सही जवाब। चलिए बताइएगा, what is the ECF? That is your 30% and ICF is your 70% of total body fluid. Total body fluid 40% of total body weight. Likewise ECF how much? ECF हो गया total body fluid का 30% and 18% of total body weight. तो you should have clear, ये बात भी समझ में आ जानी चाहिए। Is that clear? Very nice, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो बच्चों इसी तरह मेहनत करनी है, इसी तरह मेहनत करते रहना है, बिल्कुल सफलता निश्चित तौर पे मिलनी है, सफलता निश्चित तौर पे मिलनी है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, the client with gastric lavage और प्रोलॉन्ग्ड वॉमिटिंग। अब गैस्ट्रिक लवाज कहे या सक्शनिंग कहे, गैस्ट्रिक सक्शनिंग कहे, अभी मैंने बात करी गैस्ट्रिक लवाज कहे या गैस्ट्रिक सक्शनिंग कहे, गैस्ट्रिक लवाज और you can say gastric suctioning.
गैस्ट्रिक सक्शनिंग। दोनों ही स्थिति में क्या होगा? अभी बताया मैंने, बताओ, दोनों ही स्थिति में एसिड बाहर होगा और एसिड बाहर होगा तो बॉडी के अंदर क्या बढ़ेगा? बॉडी के अंदर बोलो बच्चों, जब एसिड बाहर होगा तो that lead to the what? Alkalosis. बिल्कुल सही जवाब एल्केलोसिस, बिल्कुल सही, शानदार जवाब, वेरी नाइस वेरी नाइस। ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर करिएगा बच्चों, ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर करिएगा। बहुत अच्छा जवाब, ultimate, very nice very nice very nice, बहुत अच्छा जवाब, बहुत अच्छा जवाब। हम्म,
हेलो, आप है ना सर को बोलो कि थोड़ा सा बच्चे बोले फास्ट पढ़ाओ, थोड़ा टाइम कम लेके फास्ट पढ़ाओ और फुल एनर्जी के साथ।
हम्म, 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 हम्म। चलिए यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अगला, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिएगा। Next is your when plasma enters the tissue it is called. When plasma enters the tissue, जब प्लाज्मा टिश्यू के अंदर आता है उस फ्लूइड को क्या कहते हैं? तो जब आपका प्लाज्मा इसके अंदर सेल के बीच जो आता है तो ये जो स्पेस है इस फ्लूइड को अपन क्या कहते हैं? इंटरस्टिशियल फ्लूइड। क्या कहते हैं बच्चों? That is called interstitial fluid. Lymph, blood, interstitial fluid and capillary. तो what is the right answer? सही जवाब क्या होगा बोलो बच्चों? Right answer is your interstitial fluid. चलिए वेरी नाइस। और इसी फ्लूइड को अपन क्या कहते हैं? It is also known as third space. It is also known as, इसे थर्ड स्पेस भी कहा जाता है। चलिए वेरी नाइस, बहुत अच्छे। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। In case of respiratory acidosis, चलिए एसिड बेस का क्वेश्चन है। In case of respiratory acidosis there is increase level of, respiratory acidosis के अंदर किसका लेवल बढ़ जाता है? Option A bicarbonate, option B HO2, option C O2 and option C D CO2। What is the right answer? बताइएगा क्या होगा सही जवाब, फटाफट बताइएगा बच्चों, what is the right answer? चलिए डी पूजा अहलावत, आपका आंसर बिल्कुल ठीक है। चलिए तो बिल्कुल अच्छे से याद रखना है, बहुत अच्छा। सनी कौशिक, Very nice, very nice. तो याद रखिएगा, बहुत अच्छा, वेरी नाइस। तो आपका जवाब होगा pH inversely proportional to 1 upon CO2, right? तो पीएच और PCO2 में ऑपोजिट रिलेशन होता है और एसिडोसिस के अंदर पीएच कम तो CO2 बढ़ेगा। Is that clear? तो ये बात अच्छे से याद रखनी है। रेस्पिरेटरी एसिडोसिस और रेस्पिरेटरी एसिडोसिस में आपका जो जवाब होगा that is increased CO2। बहुत शानदार। चलिए अगली बात करेंगे, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, which of the following value indicate metabolic alkalosis? कौन सी वैल्यू जो है वो मेटाबॉलिक एल्कलोसिस को इंडिकेट करेगी? Which of the following value indicates metabolic alkalosis? तो मेटाबॉलिक एल्कलोसिस में हमें ध्यान रखना है क्या, there is a R O M E, respiratory opposite metabolic equal, respiratory opposite metabolic equal. चलिए तो क्या जवाब होगा? चलिए क्या जवाब होगा बताइएगा, क्या जवाब होगा? अब मेटाबॉलिक एल्कलोसिस पूछा है, मतलब पीएच तो बढ़ा हुआ होगा और बाइकार्बोनेट भी बढ़ा हुआ होगा। पीएच बढ़ा होगा हुआ होगा और बाइकार्बोनेट भी बढ़ा हुआ होगा। चलिए बताइएगा what is the right answer? PH बढ़ा हुआ, इसमें क्या है, पीएच कम है, मतलब ऑप्शन पहला देखते ही गलत हो गया। दूसरा पीएच बढ़ा हुआ है, CO2 लेकिन बाइकार्बोनेट नॉर्मल है, राइट, ये भी गलत। पीएच बढ़ा हुआ है, बाइकार्बोनेट नॉर्मल है, ये भी गलत। तो सही जवाब क्या हुआ, थोड़ी सही बताइएगा। चलिए बिल्कुल सही जवाब B is the right answer, B बिल्कुल सही जवाब है बच्चों। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला सवाल नेक्स्ट देखिएगा। In a healthy 70 KG adult male, healthy 70 KG adult male the intracellular volume is 70 KG volume के अंदर, 70 केजी का पेशेंट है तो उसका आईसी इंट्रासेलुलर फ्लूइड कितना होगा? What is the intracellular fluid in a 70 KG? बताइएगा। चलिए बताइएगा कितना होगा आईसीएफ? तो 70, तो बताइएगा कितना होगा सही सही जवाब 60 का 72%, तो that is your B is the correct answer, 42 litre, बिल्कुल सही जवाब। चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, very nice, very nice, very nice. Mahendra, royal Rajput, Anita, बहुत अच्छा जवाब, ultimate. Kunjal Chaudhary, very nice. चलिए बच्चों इसी तरह मेहनत करते रहना है। वेरी नाइस पूजा वैष्णव, मोहम्मद आमिर, रीना जांगरा। अगला सवाल बताइएगा, a client has the following arterial blood gas, pH 7.19, pH क्या है, कम है, PaCO2 33, PaCO2 33, PO2 95, bicarbonate. तो बताइएगा medication the nurse prepare to administer based on the results, कौन सी वैल्यू जो है, तो आप यहां देख रहे हैं ये भी घट रहा है, ये भी घट रहा है, तो इस सिचुएशन के अंदर पेशेंट को क्या है, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस और metabolic acidosis, sorry metabolic acidosis. और जब मेटाबॉलिक एसिडोसिस है तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस को करेक्ट करने के लिए, मेटाबॉलिक एसिडोसिस को करेक्ट करने के लिए हम क्या देंगे, व्हाट वी विल प्रोवाइड, बताइएगा, बताइएगा, what is the right answer. हाँ, एसिडोसिस है तो क्या होगा, क्या देना है, option A magnesium hydrochloride, option B oxygen via nasal cannula, option C epinephrine, option D intravenous sodium bicarbonate. तो जब भी हमें करेक्ट करना होता है क्या, मेटाबॉलिक एसिडोसिस, जब भी मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक एसिडोसिस को करेक्ट करना हो तो वी विल, एसिडोसिस को जब भी करेक्ट करना हो तो हम क्या करेंगे, वी विल एडमिनिस्टर बाइकार्बोनेट. हम क्या एडमिनिस्टर करेंगे, bicarbonate. D is the correct answer, D is the correct answer. चलिए गुड, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट, अगला सवाल आप लोगों के लिए, calcium balance in the body is regulated with with the help of, calcium को बैलेंस कौन करता है, बताइएगा, कैल्शियम बैलेंस कौन करता है, कैल्शियम बैलेंस कौन करता है? प्रकाश लास्ट क्वेश्चन कौन सा वाला, इसमें पूछा है इंट्रासेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम। तो बेटा यहां देखिएगा आईसीएफ कितना होता है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड 70%, ठीक है, और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कितना होता है 30%, ठीक है। अब 70 केजी पेशेंट है, 70 केजी पेशेंट है, 70 केजी पेशेंट बताइएगा तो 70 केजी का 70 का 60%, तो ये हुआ आपका 42 लीटर। यस, तो 42 लीटर हुआ, 42 का आप निकाल दीजिएगा तो ये होगा आपका आंसर ए, 28 लीटर। यस, 28 इसका राइट आंसर, बिल्कुल सही जवाब 28 लीटर। चलिए वेरी नाइस, नेक्स्ट अगली बात कर लेते हैं नॉर्मल लेवल ऑफ पोटेशियम। नॉर, हाँ ये बात कर रहे थे हम कैल्शियम बैलेंस। कैल्शियम बैलेंस कौन करता है बेटा? 70 केजी का पूछा गया है, 70 केजी का 60%, 70 केजी है टोटल बॉडी वेट का 60% फ्लूइड होता है, टोटल बॉडी वेट का 60%, तो उस व्यक्ति के अंदर टोटल फ्लूइड कितना होगा? 42 लीटर, और 42 लीटर का 70% आईसीएफ एंड 30% ईसीएफ। तो बेटा ये बात आपको याद रखनी है, that you need to clear, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। चलिए हम बात कर रहे थे कैल्शियम बैलेंस की, कि बॉडी के अंदर कैल्शियम को कौन बैलेंस करता है। Option A aldosterone, option B calcitonin, option C parathormone, option D both B and C. B और सी दोनों। क्या होगा सही जवाब बताइएगा बच्चों? D, very nice, very nice, बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं आप लोग, बहुत अच्छा जवाब। कैल्सिटोनिन जो कि क्या करता है, कैल्शियम को कम करता है, जबकि पैराथार्मोन जो है वो कैल्शियम को बढ़ाता है। तो इस तरीके से दोनों ही मेंटेन करते हैं, दोनों ही मेंटेन करते हैं। तो right answer is your what? D is the correct answer, D is the correct answer, बिल्कुल सही जवाब। चलिए वेरी नाइस, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अगला सवाल, अगला क्वेश्चन नेक्स्ट देखिएगा, normal serum potassium level. Normal serum potassium कितना होता है फटाफट बताइएगा। बिल्कुल सनी कौशिक बॉन्ड में डालता है, बहुत अच्छे, वेरी नाइस। चलिए next is your potassium level normal कितना होता है? तो पोटेशियम लेवल कई बार पूछा गया है, that is option A 2.5 to 3.5, B 6.5 to 7.5, option D 5.5 to 6.5 and option D 3.5 to 5। What is the right answer? Yes, very nice, D is the correct answer. D बिल्कुल सही जवाब है। हाँ 5.1 भी कह सकते हैं Shravan Kumar. D is the correct answer, D बिल्कुल सही जवाब है।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हो। जो लोग शानदार मेहनत कर रहे हैं, सफलता निश्चित तौर पे मिलनी है। तारों में अकेला चाँद जगमगाता है, मुश्किलों में अकेला इंसान ल-, डगमगाता है। कांटों से मत घबराना मेरे दोस्त, क्योंकि कांटों में ही अकेला गुलाब मुस्कुराता है। आज रोज डे है तो उसके उपलक्ष्य में याद रखना, कांटों में ही अकेला गुलाब मुस्कुराता है। तो हमें कांटों की तरह, कांटों के बीच रह के, जो लोग हमारे आगे पीछे पड़ोसी सारे लोग परेशान कर रहे हैं, कोई कह रहा है भाई कहाँ सिलेक्शन हुआ, भाई कहाँ सिलेक्शन हुआ, कहेंगे लोग, है ना, कहेंगे लोग, लेकिन लोगों का काम कहने का है। आपको याद रखना है, अपनी मेहनत को लगातार लगातार करते जाना है, ठीक है। चलिए अगली बात कर लेते हैं, अगली बात सुनिएगा। Next, principal electrolyte of intracellular fluid. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, कितनी ही बार पूछा गया है, कितनी ही बार पूछा गया है। प्रिंसिपल इलेक्ट्रोलाइट कौन सा है, प्रिंसिपल इलेक्ट्रोलाइट कौन सा है बताइएगा, प्रिंसिपल इलेक्ट्रोलाइट। और यहां पर आपको याद रखने हैं, दो बातें याद रखनी है, एक है आपका ईसीएफ, एक है आपका आईसीएफ। ईसीएफ में याद रखना है, किस तरीके से याद रखना है, एक्स्ट्रा सॉल्ट। तो एक्स्ट्रा सेलुलर में सॉल्ट ज्यादा होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर में सॉल्ट ज्यादा होता है, इस बात को आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। एक्स्ट्रा सेलुलर में सॉल्ट, सोडियम एंड क्लोराइड, तो इंट्रा सेलुलर में क्या होगा, पोटेशियम एंड फॉस्फेट। इंट्रासेलुलर में पोटेशियम। ये चार क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो गए, इनको अच्छे से याद रखना है। तो सही जवाब आपका क्या होगा, that is potassium. सही जवाब क्या होगा, पोटेशियम, बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए, which of the following ECG finding, बहुत ही शानदार जवाब, indicate the presence of hypokalaemia. कितनी ही बार कंपटीशन के अंदर आया हुआ है हाइपोकैलेमिया, आपको बहुत अच्छे से पता है हाइपोकैलेमिया के अंदर क्या-क्या ईसीजी चेंजेस होंगे। हाइपोकैलेमिया एंड हाइपरकैलेमिया दोनों ही चीजें पूछी जाती हैं। हाइपोकैलेमिया में क्या होगा और हाइपरकैलेमिया में क्या होगा। तो हाइपोकैलेमिया बताइएगा, हाइपोकैलेमिया में आपको मिलेगा क्या, ST depression, inverted T wave and prominent U wave.
बेटा हाइपोकेलीमिया पूछा है, हाइपोकेलीमिया पूछा है, सुने ना प्रकाश प्रजापति, हाइपोकेलीमिया पूछा है। हाइपोकेलीमिया में क्या होगा? ए बिल्कुल सही जवाब है स्वीटी, करण ए बिल्कुल सही जवाब है, ए बिल्कुल सही, लिम्बाचिया पायल बहुत अच्छा जवाब, Harshita Sharma very nice, very nice, very nice, A is the correct answer. तो यहां पर S T segment depression, prolong PR interval, tall peaked T wave, wider QRS complex, these three seen in, ये तीनों के तीनों किसमें दिखते हैं बच्चों बताओ? ये तीनों के तीनों किसमें दिखते हैं? ये तीनों साइन है किसके? That are the sign of hyperkalaemia, these are the sign of hyperkalaemia. तो ये आपके हाइपरकेलेमिया के साइन है। तो इस बात को आप अच्छे से ध्यान रखेंगे। बहुत शानदार, अल्टीमेट बेटा, इसी तरह मेहनत करते रहना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये कितनी बार, 10 से 12 बार पूछा गया क्वेश्चन है। The electrolyte disorder that is common in a patient on insulin infusion. Insulin की दुश्मनी है पोटेशियम से, इंसुलिन की दुश्मनी है पोटेशियम से। बेटा पढ़ लो एक बार, देख लो क्या पूछा था। चलिए बताइएगा। The electrolyte disorder that is common in patient on insulin infusion. बेटा आप हाइपरकेलेमिया बता रहे हो, पूछा क्या है? जिस पेशेंट को इंसुलिन चल रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, मिस्टेक्स करा देती है, है ना। यही क्वेश्चन जो है वो बड़े हम खुश होके जाते हैं, यस मेरा तो 100% करेक्ट है, और बाहर आके वही गलत हो जाता है। Option A hyperkalaemia, option B hyponatraemia, option C hypernatraemia, option D hypokalaemia. What is the right answer? बहुत अच्छे, अब समझ में आया बेटा, लेकिन पहली बार में तो गलती कर दी, और गलती तो नहीं करनी है, गलती तो नहीं करनी है। चलिए बिल्कुल सही जवाब हाइपोकैलेमिया। इंसुलिन का काम क्या है? इंसुलिन पोटेशियम को भगाती है, चल भाग, कोई काम नहीं है तेरा। पोटेशियम को सेल के अंदर भेज देती है इंसुलिन। इंसुलिन जैसे ही आता है पोटेशियम डर के झोपड़ी में घुस जाता है, सेल के अंदर चला जाता है। यस, वेरी नाइस, बहुत अच्छे। Hypokalaemia is the correct answer, right answer is your D hypokalaemia. Next question, अगले क्वेश्चन की तरफ देखिएगा। स्पाइरोनोलैक्टोन प्रोड्यूस, नाम से स्पष्ट है, नाम से ही स्पष्ट है, बताइएगा। स्पाइरोनोलैक्टोन प्रोड्यूसेस, स्पाइरोनोलैक्टोन क्या प्रोड्यूस करता है बताइएगा बच्चों। अच्छा ठीक है अनीता मान लिया। चलिए बताइएगा स्पाइरोनोलैक्टोन, स्पायरोनोलैक्टोन क्या है? That is your potassium sparing diuretic. यह एक बेटा पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक है, राइट। और पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक किस पर काम करता है? पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक किस पर काम करता है बच्चों? दिस इज योर ये डीसीटी और यहां सोडियम पोटेशियम एटीपेजेस हैं, सोडियम पोटेशियम एटीपेजेस हैं। तो ये है आपका एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट, इसको अपन बोल सकते हैं एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट। एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट है और एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट क्या करता है? सोडियम को अंदर लेता है, पोटेशियम को बाहर निकालता है। बट एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट, एल्डोस्टेरोन तो क्या करता है? सोडियम को अंदर लेता है, पोटेशियम को बाहर निकालता है। लेकिन एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट ना तो सोडियम को अंदर लेता है ना पोटेशियम को बाहर निकालता है। तो that lead to the option A hyperkalaemia, option B hyponatraemia, option C hypokalaemia, option D what hypernatraemia. But इसमें पहली प्रायोरिटी में आपको जो जवाब देना है that is hyperkalaemia. A is the right answer. A बिल्कुल ठीक जवाब है। बहुत अच्छे सुभाष कुमावत, महेंद्र सिरवी, बिल्कुल सही जवाब, शानदार जवाब। चलिए वेरी नाइस, बहुत अच्छे, वेरी नाइस, बहुत शानदार। अगला क्वेश्चन चलिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा। Process that draws the solvent from a less concentrated solute through a selectively permeable membrane into a more concentrated solute till the point of equalization is called. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन और ये भी कंबाइंड एम्स के अंदर पूछा गया था। Option A filtration, option B osmosis, option C diffusion, option D ultrafiltration. Let's see how many people will give answer. देखते हैं कितने लोग सही जवाब देते हैं। बी, चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, सही जवाब होगा आपका ऑस्मोसिस, बिल्कुल ठीक जवाब है, ऑस्मोसिस बिल्कुल ठीक जवाब है। वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत अच्छे, ऑस्मोसिस बिल्कुल शानदार जवाब है। तो ऑस्मोसिस के अंदर क्या होता है? तो ऑस्मोसिस के अंदर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू फ्लूइड जो है सॉल्यूट की लेस कंसंट्रेशन से सॉल्यूट की मोर कंसंट्रेशन की ओर मूव करता है। Very nice Saurabh Chaudhary, very nice answer. Umangi, Asha, Sunny Kaushik, very nice. चलेगा अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which problem can develop as a result of too rapid correction of hypernatremia. चलिए इसका जवाब कौन देगा?
The which problem can develop as a result of too rapid correction of hypernatremia. Hypernatremia का अगर फास्ट करेक्शन किया जाए तो क्या होगा? पहले ही क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था, अगर फास्ट करेक्शन किया जाए तो क्या होगा, बताइएगा। Option A pulmonary oedema, option B renal failure, option C arrhythmia, option D cerebral oedema. Pooja Ahlawat का जवाब आएगा सबसे पहले, वेरी नाइस, डी, बहुत अच्छे। राजेश कुमार आपका जवाब भी बिल्कुल ठीक है। देखिए बच्चों, अगर फास्ट करेक्शन किया गया, बहुत अच्छे, D is the right answer. Fast correction करेंगे तो दैट फ्लूइड बिकम what, जो फ्लूइड है वो क्या हो जाएगा, हाइपोटोनिक। और फ्लूइड अगर हाइपोटोनिक हो गया तो क्या होगा, that reach into the cells, cells के अंदर चला जाएगा और सेल के अंदर जाएगा तो दैट डेवलप्स सेरिब्रल एडिमा। क्या डेवलप करेगा ये? ये डेवलप करेगा cerebral oedema. Is that clear? तो ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। Right answer is your cerebral oedema. चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगली बात करें हम, अगली इंपॉर्टेंट बात, that is what, for mother receiving magnesium sulphate for symptoms of hypomagnesemia an important sign for the nurse to note first. ये भी कितनी बार पूछा गया है। अगर किसी पेशेंट को हाइपोमैग्नीशियमिया है तो हाइपोमैग्नीशियम को करेक्ट करेंगे तो हम क्या देंगे? जाहिर सी बात है sir, we will administer magnesium sulphate. हम क्या एडमिनिस्टर करेंगे? तो हम एडमिनिस्टर करेंगे मैग्नीशियम सल्फेट को। और किसी पेशेंट को अगर मैग्नीशियम सल्फेट दिया जाए तो अगर ओवरडोज हो नहीं हो, उसके लिए हम क्या असिस्ट करते हैं? Option A loss of deep tendon reflex या deep tendon, decrease deep tendon reflex, option B tingling, option C rapid pulse rate, option D cool skin temperature. What is the right answer? कई लोगों का जवाब आया ए, बिल्कुल ठीक सवाल है, बिल्कुल सही जवाब, decrease DTR, very nice, decrease deep tendon reflex, deep tendon reflex घट जाते हैं, ये बिल्कुल सही जवाब है, वेरी नाइस, बहुत अच्छे। चलिए next question, a nurse caring for a group of clients reviewed the electrolyte lab result and notes a potassium level of 5.5। और 5.5 का मतलब क्या है? What do you mean by the 5.5?
That is hyperkalaemia. 5.5 का मतलब है हाइपरकैलेमिया। ठीक है बच्चों, राइट, हाइपरकैलेमिया हुआ। The nurse understand that which client is at most risk for development of a potassium value at his level. तो कौन सा पेशेंट ऐसा होगा जिसके अंदर, इन चार में से कौन सा पेशेंट ऐसा है जिसके अंदर रिस्क ऑफ हाइपरकैलेमिया है? बताइएगा। Option A, the client who has been over using laxatives, ऐसा क्लाइंट जो लग्जेटिव्स का ओवर यूज कर रहा है और लग्जेटिव का ओवर यूज करेगा, पेशेंट में हैव डायरिया, डायरिया में हाइपरकैलेमिया नहीं हो सकता। पहला सवाल, पहला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरी इंपॉर्टेंट बात वो क्या है? The client who has sustained a traumatic injury, yes traumatic injury, अगर ट्रॉमेटिक इंजरी में क्या होगा? ट्रॉमेटिक इंजरी में क्या होगा बताइएगा? ट्रॉमेटिक इंजरी में डी गलत आंसर है, बिल्कुल बी सही जवाब है। ट्रॉमेटिक मल्टीपल पंक्चर, और मल्टीपल पंक्चर होंगे तो सेल क्या होगी? रप्चर, और सेल अगर रप्चर हुई तो क्या होगा? सेल रप्चर हुई तो क्या होगा? सेल अगर आपकी रप्चर हुई तो याद रखना पोटेशियम बाहर और पोटेशियम लेवल बढ़ जाएगा, increase potassium level. Is that clear? Very nice Pooja Ahlawat, बहुत शानदार जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। Next, a nurse is preparing to care for a client with a potassium deficit. कह दिया पेशेंट को क्या है? हाइपोकैलेमिया है। The nurse reviews the client's record and determine that the client is at risk for developing the potassium deficit because the client is, अब कैस, कौन से पेशेंट ऐसा है जिसको हाइपोकैलेमिया होगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्या जवाब होगा? Option A on potassium sparing diuretic, बिल्कुल गलत जवाब। Has history of Addison's disease, has history of renal disease, has on nasogastric suction. चलिए क्या होगा जवाब बताइएगा। पेशेंट को क्या किया गया है? पोटेशियम डेफिसिट, और पोटेशियम डेफिसिट का मतलब क्या? तो आपको बहुत अच्छे से पता है बच्चों, नेसोगैस्ट्रिक सक्शन है, एल्केलोसिस, एल्केलोसिस, और एल्केलोसिस खुद कह रहा है, एल्केलोसिस खुद कह रहा है के लो, के लो, पोटेशियम लो, पोटेशियम लो, एल्केलोसिस खुद कह रहा है पोटेशियम लो है। Is that clear? तो सही जवाब क्या होगा? That is what right answer is your D is the correct answer.
बताइएगा बच्चों, समझ में आया? Is that clear? Very nice Mahendra, Reena, बहुत अच्छा जवाब, वेरी नाइस। इसी तरह पढ़ते रहिएगा। अगला question, hyperkalaemia lead to what changes in ECG? Hypokalemia की वजह से, हाइपरकैलेमिया की वजह से क्या-क्या ईसीजी चेंजेस आए थे? अभी बताया था मैंने, what tall peaked T wave, tall peaked T wave, then your ST depression, तो किसमें आएगा? हाइपर में। तो यहां पर आपका आएगा टॉल पिक्ड टी वेव, उसके बाद वाइडर क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स और prolong PR interval, prolong PR interval. ये चीजें आपको याद रखनी है। तो यहां पर इन्वर्टेड टी वेव गलत जवाब, tall peaked T wave yes that is the सही आंसर, ये बिल्कुल सही जवाब है। और यहां पे देखिएगा prolong QT interval wider QRS, prolong QT interval wider QRS, ये भी गलत जवाब। सही जवाब जो है that is what, जो बिल्कुल सही जवाब है वो है हमारा B tall peaked T wave. और ये कितनी बार बच्चों पूछा गया है, मेहनत लगातार करते रहना है बच्चों। Is that clear? यहां तक की बात समझ में आ गई? जब बात आ गई साहस पर तो यमराज से भी टकराऊंगा, जब बात आ गई साहस पर तो यमराज से भी टकराऊंगा। मुसीबत चाहे जितनी आए, मुसीबत चाहे जितनी आए, लक्ष्य को खींच कर लाऊंगा। मुसीबत चाहे कितनी आए, लक्ष्य को खींच कर लाऊंगा। बच्चों लक्ष्य को खींच के लाना है, खूब मेहनत करनी है, खूब पढ़ाई करनी है, माँ बाप का नाम रोशन करना है। चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। Next, nurse was called to see a patient with a noisy breathing. क्या कहा है? Nurse noisy breathing, noisy breathing. She suspect laryngospasm with stridor and it occurs commonly with, किसके अंदर होता है, किसके अंदर होता है बताइएगा। अब नॉइजी ब्रीदिंग कहा है, लैरिंगोस्पाज्म कहा है, नॉइजी ब्रीदिंग कहा है, लैरिंगोस्पाज्म कहा है। नॉइजी ब्रीदिंग, लैरिंगोस्पाज्म, बताइए बच्चों किसमें होगा noisy breathing and laryngospasm? Option A hypocalcaemia, option B hypokalaemia, option C hypercalcaemia, option D hyperkalaemia. What is the right answer? Yes, Pooja Vaishnav, Anita, Reena, बहुत ही शानदार जवाब, बहुत ही शानदार जवाब, हाइपोकैल्सीमिया। और हाइपोकैल्सीमिया में एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, that is what, हाइपोकैल्सीमिया में एक क्वेश्चन आपका और पूछा जा सकता है, वो क्या है? That is what Trousseau sign and Chvostek sign. Chvostek sign और ट्राउसी साइन, दूसरा है आपका Trousseau sign, Chvostek sign and Trousseau sign, ये भी पूछा जा सकता है। तो हाइपोकैल्सीमिया में दोनों साइन भी इंपॉर्टेंट है, तो इनको भी आप अच्छे से याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट, अगला question, in case of development of urticaria one half hour after the blood transfusion has begun, the first action by the nurse should be. अगर किसी पेशेंट को एनाफाइलेक्टिक रिएक्शन हो जाए तो पहला साइन कौन सा होगा? Option A to slow the rate of infusion, option B to stop the infusion, option C to note vital sign, option D to administer antihistamine. पहला काम क्या होगा बच्चों? पहला काम क्या होगा? सबसे पहले क्या करेंगे बताइएगा? B, to stop the infusion. बिल्कुल सही जवाब आपका, बहुत शानदार, अल्टीमेट, बहुत शानदार। सबसे पहले हम क्या करेंगे? तो सबसे पहले हम करेंगे स्टॉप द इन्फ्यूजन। शानदार, अल्टीमेट। चलिए नेक्स्ट, अगला सवाल, अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, in an emergency when the patient is unable to state his blood group, it is safer to cross match with blood group. अब किसी पेशेंट को इमरजेंसी है और इमरजेंसी में अगर किसी पेशेंट को इमरजेंसी है और इमरजेंसी के अंदर हमें ब्लड देना है, उस पेशेंट को अगर ब्लड देना है तो कौन सा ब्लड देंगे? कौन सा ब्लड देंगे? Option A O negative, option B A B negative, option C A B positive, option D A negative. तो ए नेगेटिव या O negative, O negative is a universal donor. कौन सा है? बिल्कुल सही जवाब ए जो है वो आपका यूनिवर्सल डोनर है और यूनिवर्सल डोनर हम सबसे पहले दे सकते हैं। बहुत शानदार, ultimate, very nice, very nice, बहुत ही अच्छे। चलिए गुड, नाइस बेटा। Next, the following statement is true regarding transfusion of blood to a hemodynamically stable patient. देखो पेश-, अ, पहले क्वेश्चन ने कह दिया है कि भाई साहब जो पेशेंट है वो हीमोडायनेमिकली स्टेबल है। भाई साहब जो क्वेश्चन है वो हीमोडायनेमिकली स्टेबल है, ये क्वेश्चन ने पहले ही कह दिया है आपको, राइट। क्वेश्चन ने पहले कह दिया हीमोडायनेमिकली स्टेबल है। Option A, the unit of blood should be warmed at the bed side for 1 hour before starting transfusion. एक घंटे पहले तो नहीं करते हैं। दूसरा, the transfusion should be completed within 4 hour, 4 घंटे के अंदर हमें ट्रांसफ्यूजन कंप्लीट करना है। Option C, blood should be administered slowly and completed not before 6 hour. Option C. Option D, 150 ml should be transfused in the first 15 minute. Yes, बहुत शानदार जवाब भारत राजपुरोहित। यस, बहुत अच्छा। B is the correct answer. क्यों? क्योंकि हमें 4 घंटे के अंदर पूरा करना है ताकि हम क्या कर सकें, बैक्टीरियल ग्रोथ को प्रिवेंट कर सकें। क्या कर सकें? बैक्टीरियल ग्रोथ को प्रिवेंट कर सकें। और बैक्टीरियल ग्रोथ को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, दैट 4 घंटे के अंदर अंदर हम एडमिनिस्टर कर देते हैं। बहुत शानदार जवाब। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिएगा। Before giving a blood transfusion a nurse must note the date, time of collection and must be aware that packed RBC can be stored up to. ये भी कितनी ही बार पूछा गया है। बहुत ही शानदार बच्चों, very nice, ultimate. What is the right answer? Option A 45 days, option B 35 days, option C 55 days, option D 25 days. तो सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा 35 days. Yes, very nice. Next question, which of the following area is not present in the blood transfusion services? Blood bank के अंदर निम्न में से कौन सा एरिया नहीं होता है? Which of the following area not present in a blood bank? Blood bank के अंदर कौन सा एरिया नहीं होता? Option A component separation room, option B bleeding room, option C therapeutic day care room, option D cold room. What is the right answer? तो कंपोनेंट सेपरेशन रूम प्रेजेंट होता है, ब्लीडिंग रूम नहीं होता है, इसके अलावा therapeutic day care room present होता है एंड कोल्ड रूम भी प्रेजेंट होता है। और ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए, वेरी नाइस, बहुत अच्छा जवाब प्रियंका, करण, श्वेता, भारत राजपुरोहित, वेरी नाइस, बहुत अच्छा जवाब बच्चों, बहुत शानदार जवाब। चलिए अगला question, next, which solution should the nurse infuse before starting a blood transfusion? Blood transfusion से पहले कौन सा फ्लूइड स्टार्ट करना है नर्स को? Option A Ringer lactate solution, option B 5% dextrose in half N S, option C 0.9% N S isotonic saline, option D 5% dextrose in water. What is the right answer?
बताइएगा बच्चों सही जवाब क्या होगा? Yes, C is the correct answer, isotonic solution. Blood के साथ केवल, ब्लड के पहले ब्लड के साथ एक ही फ्लूइड दिया जा सकता है, दैट इज व्हाट, वो है आपका isotonic fluid, one and only solution, that is which one, वो है आपका isotonic solution can be given with can be given with blood products. Very nice. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला सवाल है आपका, which drug will anticipate the nurse to prescribed by physician to child with a frequent blood transfusion? अब किसी बच्चे को अगर बार-बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जा रहा है, बार-बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जा रहा है, अगर किसी बच्चे को बार-बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जा रहा है तो उस पेशेंट को किसकी जरूरत है? Option A deferoxamine, option B heparin, option C iron, option D vitamin C. What is the right answer? बेटा जिसको क्वेश्चन को ढंग से पढ़िएगा, जिन लोग, जो लोग सी जवाब दे रहे हैं वो ढंग से क्वेश्चन को पढ़िएगा। यहां क्या पूछा है? Which drug will anticipate the nurse, तो कौन सी ड्रग देंगे ये पूछा गया है। आयरन ओवरलोड होगा, राइट, और आयरन ओवरलोड जिसको हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों? हीमोसिडेरोसिस। क्या कहा जाता है? हीमोसिडेरोसिस, हीमोसिडेरोसिस इसको कहते हैं हम हीमोसिडेरोसिस। और हीमोसिडेरोसिस का एंटीडोट, आयरन का एंटीडोट क्या है? ऑप्शन ए डिफेरोक्सामिन। बिल्कुल शानदार जवाब, शानदार, जानदार, मजेदार, बहुत अल्टीमेट। अनीता, खुशबू, अनीता सही, खुशबू आपका आंसर सही है। महेंद्र वेरी नाइस, सनी कौशिक, मनीषा, मोहम्मद आबिर, बहुत अच्छे। चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब blood transfusion should be completed within 4 hour. अभी बताया था 4 घंटे के अंदर क्यों करना है, 4 घंटे के अंदर क्यों करना है, ताकि हम क्या कर सकें, बैक्टीरियल ग्रोथ को रोक सकें। नाइस, बहुत। Option A prevent bacterial growth, option B prevent hypothermia, option C prevent haemolytic transfusion reaction, option D prevent fluid overload. सही जवाब क्या होगा? Yes, very nice, A is the correct answer. A बिल्कुल ठीक जवाब है बच्चों, दैट प्रिवेंट बैक्टीरियल ग्रोथ, ये बैक्टीरियल ग्रोथ को प्रिवेंट करता है। बहुत अच्छा जवाब, शानदार जवाब। महेंद्र, शिव शक्रत, मनीषा, समीर सेप्टिसेमिया करता है, बहुत शानदार जवाब, वेरी नाइस। चलिए अगला क्वेश्चन, All of the following are the side effect of blood transfusion except. अब यहां पूछा गया है बच्चों कि कौन सा ब्लड ट्रांसफ्यूजन का साइड इफेक्ट नहीं है। Option A hypercalcaemia, option B alkalosis, option D hypothermia, option D hypocalcaemia. चलिए बच्चों क्या जवाब होगा, सोचिएगा, समझिएगा और जवाब दीजिएगा। अगर किसी पेशेंट को हाइपोकैल्सीमिया है, सॉरी, अ, ब्लड ट्रांसफ्यूजन है तो हाइपोकैल्सीमिया हो सकता है, राइट। हाइपोथर्मिया भी हो सकता है, अगर ब्लड ठंडा चढ़ा दिया जाए तो हाइपोथर्मिया भी हो सकता है, बट हाइपरकैल्सीमिया किसी भी सूरत में नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका क्या नहीं होगा ये पूछा है, एक्सेप्ट पूछा है, तो हमें सोच समझकर जवाब देना है। वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत अच्छे, बहुत शानदार। नेक्स्ट समझिएगा अगली बात, अगला question, maximum oxygen deliver to a patient by which route? कौन से रूट के द्वारा? यस पूजा इलावत बिल्कुल सही जवाब। साइट्रेट जो है वो आपका हाइपोकैल्सीमिया करता है और मेटाबॉलिक एल्किलोसिस भी करता है। साइट्रेट जो है वो बाद में जाके बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट होता है और वही बाइकार्बोनेट आपका मेटाबॉलिक एल्किलोसिस करता है। बहुत अच्छे, चलिए शानदार पढ़ रहे हो आप लोग, शानदार पढ़ रहे हो। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, आपके सामने है कि maximum oxygen Anjali Singh, Rajesh Kumar, Mahendra, Sameer, Khushboo. Wow, very nice answer. Non rebreather mask, maximum percentage of oxygen can be delivered by this route, right? Maximum कितना? Up to the more than 90%. Clear? और लगभग 100% भी कहें तो आपको नॉन रिब्रीदर मास्क जवाब देना है। Is that clear? तो सही जवाब ए बी है नेजल कैनुला गलत, मास्क गलत, ओ टू टेंट। सही जवाब होगा आपका non rebreather mask. 100% oxygen can be delivered by non rebreather mask. बहुत शानदार जवाब, अल्टीमेट। चलिए अगला सवाल आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, that is high concentration of oxygen administration to newborn may cause complication like. ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बताइएगा क्या होगा जवाब। चलिए बताइएगा क्या होगा। ऑप्शन ए मीनल कॉली ए जवाब दिया। Retinal detachment, option B respiratory failure, option C retrolental fibroplasia, option D polycythaemia. What is the right answer? Yes, very nice, retrolental fibroplasia. और वो भी कितना? मोर देन 60% ऑक्सीजन अगर किसी बच्चे को एडमिनिस्टर की जाती है, वो भी लगातार 48 घंटे, 48 से 72 घंटे तक, तब जाकर कहीं रेट्रोलेटरल फाइब्रोप्लेसिया होता है and that lead to the loss of a vision. Option A retinal detachment, B respiratory failure, polycythaemia. सही जवाब है आपका रेट्रोलेंटल फाइब्रोप्लेसिया, बिल्कुल सही जवाब है बच्चों आपका। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे आते हैं, अगला क्वेश्चन समझिएगा। अगला क्वेश्चन है how much oxygen a nurse should give to a patient with a chronic respiratory failure. ठीक है, क्वेश्चन क्या पूछा गया है? How much oxygen a nurse should give to a patient with a chronic respiratory failure. Chronic respiratory failure को हम किसके द्वारा देंगे बताइएगा। Chronic respiratory failure, that is option A 10 litre, option B 12 litre, option C 1 litre, option D 2 litre. Nasal mask prongs. तो यहां पर जो जवाब होगा, हमें क्रॉनिक डिजीज के अंदर रेस्पिरेटरी फेलियर, सीओपीडी है, ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज है, उनके अंदर हमें लो फ्लो ऑक्सीजन देनी है। We need to give low flow oxygen. चलो कौन बताएगा लो फ्लो ऑक्सीजन क्यों देते हैं? Why we are administering low flow oxygen? Low flow oxygen क्यों दी जाती है, कौन बताएगा? यस, डी बिल्कुल सही जवाब है, 2 litre per minute with nasal prongs. बताइएगा, बताइए लो फ्लो ऑक्सीजन क्यों देते हैं? Anyone have idea? Because of उनका जो रेस्पिरेटरी सेंटर है वो शिफ्ट हो जाता है, कहां पर? रेस्पिरेटरी सेंटर वो शिफ्ट हो जाता है ऑक्सीजन पर, इसलिए उनको लो फ्लो ऑक्सीजन देते हैं क्योंकि वो ऑक्सीजन को मियर करता है। और उसकी वजह से क्या होगा? उसकी वजह से क्या होगा? उसकी वजह, यस, बहुत अच्छा जवाब, बहुत अच्छा जवाब। तो उसकी वजह से अगर आप हाई फ्लो ऑक्सीजन दोगे तो पेशेंट डेवलप्स एपनिया। पेशेंट के अंदर क्या डेवलप हो सकता है? हो सकता है एपनिया डेवलप हो सकता है।
Very nice, very nice. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला question, pulse oximeter gives what type of information about the client? Client को कौन से टाइप की इंफॉर्मेशन पल्स ऑक्सीमीटर देगा? Option A amount of carbon dioxide in the blood, option B amount of oxygen in the blood, option C respiratory rate, option D percentage of haemoglobin carrying oxygen. What is the right answer? What is the right answer? क्या होगा जवाब? A pulse oximeter gives what type of, uh, information about the client? Amount of carbon dioxide in the blood, amount of oxygen in the blood, respiratory rate or percentage of hemoglobin. Percentage of hemoglobin, that is what? वो होगा आपका D is the correct answer. कि ये क्या मेजर करता है? Percentage of haemoglobin carrying oxygen. तो हीमोग्लोबिन जो है वो कितने मॉलिक्यूल को कैरी करता है? हीमोग्लोबिन चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करता है। हीमोग्लोबिन कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करता है? चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करता है। और चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करेगा तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि वन ग्राम हीमोग्लोबिन कैरी 1.36 M L, one gram haemoglobin carry 1.36 M L O two. ये बात बहुत अच्छे से ध्यान रखना। चलिए, तो सही जवाब क्या होगा? That percentage of haemoglobin carrying oxygen. कितने परसेंट? अगर चारों चार संयोजकता है कैरी कर रहा है तो हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजनेटेड है। चलिए अगला सवाल है आपका, the device that can deliver oxygen at concentration of 90 to 100%, 90 से 100% तक का कौन सी डिवाइस है? Option A nasal cannula, option B NRBM, option C partial rebreather mask, option D venturi mask. पहले ही बता चुका हूं, सही जवाब क्या है? That is NRBM. NRBM. चलिएगा बच्चों, बहुत अच्छे, बहुत शानदार जवाब अनीता, बहुत शानदार जवाब। इसी तरह मेहनत करते रहिएगा, मेहनत पे भरोसा करिएगा, किस्मत पे भरोसा नहीं करना है। किस्मत बहुत ज्यादा नहीं चलती है, ज्यादा जो चलती है वो मेहनत ही चलती है। तो ध्यान रखना, तो कयामत तक धरने पे बैठ किस्मत, तू कयामत तक ग-, धरने पे प-, बैठ किस्मत, मैं कोशिशों तक इस्तीफा नहीं दूंगा, मैं कोशिशों तक इस्तीफा नहीं दूंगा। तो किसी भी हाल में हमें कोशिश नहीं छोड़नी है, मेहनत लगातार करते रहना है, किस्मत पे भरोसा बिल्कुल नहीं करना है। चलिए अगली बात कर लेते हैं। Next, what is the colour of oxygen cylinder in the hospital? और ये क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन है, फिर भी कई बार पूछा गया है। तो ऑक्सीजन सिलेंडर कौन से कलर का होता है? Option A blue, option B black and white, option C orange, option D white. What is the right answer? Top जो उसका होता है वो कैसा होता है?
टॉप जो है वो कैसा होता है? टॉप, टॉप जो है वो आपका व्हाइट कलर होता है और बॉडी जो उसकी ब्लैक कलर की होती है। तो कैसा होता है? That is black and white. बिल्कुल सही जवाब ब्लैक एंड व्हाइट बी, बिल्कुल Meenal Kauli, very nice very nice very nice, बहुत अच्छा जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला, concentration of oxygen in expired is about, ये कितनी बार पूछा गया है। जब सीपीआर देते हैं, जब सीपीआर देते हैं तो सीपीआर में माउथ टू माउथ ब्रीदिंग दी जाती है, तो माउथ टू माउथ ब्रीदिंग में कितने परसेंट? यस किस्मत, समीर बहुत अच्छा, किस्मत आपको मौका देगी, मेहनत सबको चौंका देगी। बिल्कुल सही बात कही आपने, सटीक बात कही। चलिए, concentration of oxygen in expired air is, expired air के अंदर, और ये भी पूछा गया, ध्यान रखिएगा, ये भी ध्यान रखिएगा, सीपीआर के वक्त अगर कोई nurse mouth to mouth breathing दे रही है, दोनों का आंसर एक ही होगा, that is what 16%। बिल्कुल सही जवाब, 16% ऑक्सीजन होगी। 21% कहां होती है? That is in environment, वो होती है आपकी एनवायरमेंट के अंदर। एनवायरमेंट के अंदर कितनी होती है? तो एनवायरमेंट के अंदर होती है आपकी 21%। चलिए नेक्स्ट सवाल, अगला सवाल, अगला क्वेश्चन। अब आते हैं अपन बहुत बेसिक पार्ट पे, और यहां से अक्सर क्वेश्चन आता है। अब आते हैं अपन बिल्कुल बेसिक पार्ट पे। Infusion of 1000 ml of normal saline over 12 hour require how many drops per minute when the drop factor is 15 drop per minute? ऐसे क्वेश्चन अक्सर आते हैं और इन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, तो इन क्वेश्चन को ध्यान रखना है, volume upon time into drop factor. बस इस तरीके से आप सॉल्व करेंगे। वॉल्यूम अपॉन टाइम, वॉल्यूम कितना है आपके पास? 1000 ml, volume in ml, time in minute, volume in ml, time in minute. ये आप ध्यान रखना, volume in ml, time in minutes. Very nice class sir, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलिए अब बताइएगा, वॉल्यूम और टाइम इनटू मिनट में कन्वर्ट करना है, 12 घंटे को मिनट में कन्वर्ट करना है, और ड्रॉप फैक्टर आपके सामने है 15, 15 चार 60, ठीक है, और ये हो गया 250, तो आपका जवाब आएगा 21 ड्रॉप्स पर मिनट। यस, कई लोगों ने पहले ही जवाब दे दिया। वाओ वाओ वाओ, बेटा टाइम लगभग यही टाइम रहेगा, यही टाइम रहेगा, यही टाइम रहेगा, साढ़े सात बजे। चलिए अगली बात सुनिएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, the doctor has order 500 M L 5% dextrose to be administered for 5 hours, 5 घंटे के लिए, and should be using burette set. एक चीज यहां पे लिखी है, क्या? Burette set has to set the drop per minute to deliver the appropriate amount, calculate the flow rate. Flow rate calculate करनी है, फ्लो रेट कैलकुलेट करनी है। तो आपके पास कितने ड्रॉप्स हैं, तो ड्रॉप फैक्टर आपको यहां दिया हुआ क्या है, ब्यूरेट सेट। और ब्यूरेट सेट का मतलब क्या होता है, ब्यूरेट सेट का मतलब क्या होता है? Gaurav Singh thank you. Burette set का, ब्यूरेट सेट का मतलब क्या होता है, याद रखिएगा, बताइएगा। ब्यूरेट सेट मतलब है, पूजा वैष्णव क्या बात है, बहुत शानदार जवाब। सौरभ देखिएगा, ब्यूरेट सेट मतलब माइक्रो ड्रिप सेट, जो बच्चों के अंदर छोटा वाला ड्रिप सेट होता है वो कहलाता है आपका माइक्रो ड्रिप सेट, है ना, वो होता है आपका माइक्रो ड्रिप सेट। तो ये ध्यान रखिएगा, ये माइक्रो ड्रिप सेट है और माइक्रो ड्रिप सेट के अंदर होती है 60 ड्रॉप्स पर एमएल, 60 ड्रॉप्स पर एमएल। अब देखिएगा 500 इंटू 5 और आपका 5 आवर्स को आपको कन्वर्ट करना है मिनट के अंदर, और ड्रॉप फैक्टर यहां नहीं दिया है लेकिन इसने क्या दिया है, ब्यूरेट सेट। तो हमें माइक्रो के लिए क्या मानना है, 60 ड्रॉप्स पर एमएल, मैक्रो के लिए 15 ड्रॉप्स पर एमएल। तो यहां पर आप 60 से मल्टीप्लाई करोगे, 60 से 60 कटा, ये आएगा आपका डी 100 माइक्रो ड्रॉप पर मिनट। पीडिया सेट बहुत श्वेता धाकड़, बिल्कुल सही जवाब आपका, बहुत शानदार, अल्टीमेट। चलिए तो यहां याद रखिएगा 100 माइक्रो ड्रिप याद रखना है, माइक्रो ड्रॉप्स पर मिनट। कैलकुलेशन आपके सामने मैंने विद इन सेकेंड्स कर दी, तो यहां ये ध्यान रखना है, बस दिमाग के अंदर क्वेश्चन को बिठाना है कैलकुलेशन वाले। अगला सवाल, 5% ग्लूकोज सलाइन मींस, अब ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, 5% ग्लूकोज सलाइन मींस, याद रखना जब 5% डेक्सट्रोज हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, 5% डेक्सट्रोज, 5D है ना, और NS that is 0.9%, और इन दोनों को मिला देते हैं तो हमारा बन जाता है डीएनएस। और ये पूछा है आपको डीएनएस के बारे में। डीएनएस में क्या होता है, डीएनएस में होता है बच्चों 5% डेक्सट्रोज प्लस 0.9% एनएस।
5% dextrose plus 0.9% NS। अब देखो each 100 ml contain 5 gram glucose and 0.9% sodium chloride. Option B, each 100 ml contain 5 gram glucose and 0.9% 0.5 ग्राम दिया है यहां पर, ये गलत हो गया। Each 100 ml contain 5 gram glucose and 5 gram sodium chloride, ये गलत हो गया। Option C, each 100 ml contain 5 gram glucose and 0.45 gram sodium chloride, ये भी गलत हो गया। तो जवाब क्या हुआ आपका? यस, बिल्कुल ए सही जवाब, ए बिल्कुल शानदार जवाब, शानदार, जानदार, मजेदार। चलिए गुड, यहां आपका आंसर होगा 5 ग्राम ग्लूकोज। अगर यही कहते हाफ डीएनएस 0.45% डीएनएस, तो यहां जवाब क्या होता? अगर हाफ डीएनएस कहता तो जवाब क्या होता? अगर हाफ डीएनएस कहता बच्चों तो जवाब होता आपका डी, क्योंकि हमेशा हाफ जो है वो एनएस होगा, डेक्सट्रोज तो ऑलवेज 5% रहेगा, डेक्सट्रोज तो ऑलवेज 5% रहेगा। बहुत अच्छा जवाब। चलिए गुड, आगे बढ़े, अगली बात सुनिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, during an intravenous infusion of a saline, you observe that the infusion has stopped and there is an mild swelling around the IV site. The skin is cool and puffy. Swelling तो है, लेकिन यहां क्वेश्चन है हमें क्या देखना है, कूल एंड पफी। अब देखिएगा option A phlebitis, option B infiltration, option C air embolism, option D atherosclerosis. What is the right answer? चलेगा बच्चों बताइएगा क्या जवाब होगा। What is the right answer? B, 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 बिल्कुल सही जवाब, क्योंकि अगर यहां पर हॉट होता तो हम सोच सकते थे कि वार्मनेस होती तो हम बात कर सकते थे फ्लेबाइटिस की, बट यहां पर जो दिया है वो क्या दिया है, कूलनेस दिया, और जब कूलनेस दिया है तो आपका आंसर भी क्या होगा, that is B. Is that clear? चलिए अगली बात कर लेते हैं। अगली बात देखिएगा, next question, isotonic fluid is, isotonic fluid कौन सा है? ये तो कितनी बार पूछे गए हैं बच्चों, आइसोटोनिक फ्लूइड कौन सा है? तो आइसोटोनिक समझिएगा, कौन कौन से फ्लूइड आइसोटोनिक है, कौन कौन से फ्लूइड आइसोटोनिक है? मंजू केशवाला ए, श्वेता धाकड़ बी, यस अनीता बिल्कुल सही जवाब, फ्लेबाइटिस वार्म होता है। चलिए good, Pooja C, Mahendra C, option A 0.45 N S, option B 0.3 N A C L, 0.9 and 1%। तो सही जवाब है आपका सी, व्हाट सी बिल्कुल सही जवाब है, हाफ ये 0.9% है वो आइसोटोनिक। तो आइसोटोनिक में 0.9% NaCl, 5% dextrose, RL and 1,4 DNS। ये आपके क्या हैं? These are the isotonics. ये आइसोटोनिक है। हाइपोटोनिक की बात करें तो हाइपोटोनिक के अंदर आपके देख रहे हैं आप 0.45% NS, मतलब कि half NS, 1/3 NS and 1/4 NS, 1/4 NS, ये हाइपोटोनिक है। और बचा हाइपरटोनिक तो DNS है, ठीक है, उसके बाद आपका फाइव, टेन परसेंट डेक्सट्रोज है, ट्वेंटी परसेंट डेक्सट्रोज है, ट्वेंटी फाइव परसेंट डेक्सट्रोज है, थ्री परसेंट एन एस है, टेन परसेंट एन एस है, ये सारे के सारे आपके आते हैं आइसोटोनिक फ्लूइड के अंदर। तो ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला, the osmolarity of 0.45% NaCl, ये भी पूछा गया है, ये भी आपसे पूछा गया है कि the osmolarity of 0.45 half NS, यहां पूछा गया है हाफ NS। Thank you Yogendra. चलिए पूछिए, पूछा गया है हाफ एनएस क्या है, बताइएगा। हाफ एनएस क्या है? हाफ एनएस हाइपोटोनिक फ्लूइड है। हाइपोटोनिक की ऑस्मोलैरिटी अगर आपको पता है कि हाफ एनएस, तो ये भी हाइपोटोनिक, ये आइसोटोनिक, ये आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक एक ही बचा, आपका जवाब है 154। बड़े आराम से जवाब आ सकता है बच्चों, बिना किसी कंफ्यूजन के, बिना किसी कंफ्यूजन के बड़े आराम से आपको जवाब मिल सकता है। Very nice, D is the correct answer. अगर हम बात करें 0.9% एनएस की, तो 0.9% एनएस का होगा 308। 278 की बात करें तो ये लगभग आरएल की ऑस्मोलैरिटी होती है, ठीक है। और 512 की बात करें तो डीएनएस की 560 होती है। तो ये आपकी बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। Is that clear? बात समझ में आ गई होगी बच्चों। चलो अगला सवाल है, तो यहां आंसर क्या होगा? Right answer is your D, 154 milliosmole per litre. Is that? चलिए अगला सवाल, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा बेटा, बेटा, which of the following intravenous solution is hypotonic? निम्न में से कौन सा इंट्रावेनस सॉल्यूशन हाइपोटोनिक है? अब मेरे हिसाब से सब लोग बड़े आराम से जवाब दे देंगे। क्या होगा? ऑप्शन ए हाफ एनएस, और हाफ एनएस क्या है? हाइपोटोनिक, ठीक है। दूसरा 5% डेक्सट्रोज इन नॉर्मल सलाइन, मतलब इसने कहा है डीएनएस, और डीएनएस क्या है? हाइपरटोनिक। डीएनएस क्या है? हाइपरटोनिक। नॉर्मल सलाइन क्या है? आइसोटोनिक। रिंगर लैक्टेट क्या है? आइसोटोनिक। आपसे पूछा क्या है? Hypotonic. Your answer is a A, बिल्कुल डी को लॉक कर दो Sanjeev. Ringer lactate is Manju not. चलिए तो सही जवाब क्या होगा हाइपोटोनिक के लिए? ए को लॉक कर दो। वेरी नाइस, चलिए गुड। शशि, तनुजा, रिद्धि, सुनैना, महेंद्र, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट देखिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, अब इसमें what should be added to normal saline which is concentrated to arterial line measuring invasive blood pressure. अब यहां पूछा गया है आर्टेरियल लाइन, बच्चों पूछा क्या गया है? आर्टेरियल लाइन, और आर्टेरियल लाइन ब्लॉक ना हो ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। और तो आर्टेरियल लाइन ब्लॉक ना हो उसके लिए हमें क्या ऐड करना है सलाइन के अंदर? Option A protamine, option B calcium, option C potassium, option D heparin. What is the right answer? Some people are telling D. Yes, D is the correct answer. Heparin. और हेपेरिन क्यों ऐड करते हैं? हेपेरिन क्यों ऐड करते हैं बताइएगा बच्चों, हेपेरिन क्यों ऐड करते हैं? तो हेपेरिन इसलिए ऐड करते हैं ताकि लाइन को क्लॉट होने से बचाया जा सके। दूसरा सवाल, हाँ बिल्कुल एबीजी में एलन टेस्ट करते हैं। दूसरा सवाल आपका कि हेपेरिन किस रेशो में मिलाते हैं, कौन बताएगा हेपेरिन किस रेशो में मिलाते हैं एनएस के अंदर? तो हेपेरिन जो है वो वन इस टू वन के रेशो में मिलाते हैं। हेपेरिन किस रेशो में मिलाते हैं? तो हेपेरिन वन इस टू वन के रेशो में मिलाया जाता है। Is that clear? तो 5000 एम एल है तो 5000 यूनिट लेंगे, 1000 एम एल है तो 1000 यूनिट लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, the size of intravenous cannula used for neonates. 22 gauge, yes बहुत अच्छा जवाब, one is to one, Pooja, Pooja Vaishnav, very nice. 22 gauge, 28 gauge, 24 gauge, 20 gauge, क्या होगा सही जवाब? बच्चों के अंदर एडमिनिस्टर करने के लिए हम क्या चलाते हैं, कौन सी लाइन? यस वेरी नाइस, बहुत अच्छा जवाब। सी इज द 22, 28, 24 और 20, सी बिल्कुल सही जवाब है, 24 गॉज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, which route is most effective for rapid absorption and immediate effect in the body the drug given? तुरंत प्रभाव, तुरंत प्रभाव के लिए हम कौन सी ड्रग देते हैं? ऑप्शन ए ओरल रूट, तुरंत प्रभाव के लिए कौन से रूट से देते हैं? Option A oral route, subcutaneous route, intramuscular route and intravenous route. कौन सा है बताइएगा? दैट इज यस बी। चलिए B subcutaneous no, D A oral. तो राइट आंसर आपका क्या है? कई लोगों ने जवाब दिया डी, डी बिल्कुल सही जवाब है, डी बिल्कुल सही जवाब है। आईवी रूट और आईवी रूट से फास्ट एब्जॉर्प्शन होता है, वैसे तो फास्ट इनहेलेशन एंड बकल के द्वारा होता है, ये ध्यान रखना, बट ऑप्शन के अकॉर्डिंग पूछा है तो ऑप्शन में इन चारों में बेस्ट जो है वो है आपका इंट्रावीनस है। ठीक है, चलिए, हाँ no doubt Prakash your answer is correct, sublingual, but यहां ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। चलिए अगली बात, 7.5 milligram of morphine sulphate I am started from, from an ampoule of 10 milligram per ml is to be administered. How many ml of these drug is to be administered in correct dose? ऐसे क्वेश्चन आपको परेशान करेंगे। यस, 100% बायोअवेलेबिलिटी, शशि बिल्कुल सही जवाब। चलो अब बताइएगा ऐसे क्वेश्चन में हमें क्या करना है? ऐसे क्वेश्चन में हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है। यहां हमें लिख लेना है D upon A into Q. D for desired dose, A for available dose. D जो है वो आपका डिजायर्ड डोज है, डिजायर्ड डोज। ए जो है आपका अवेलेबल डोज है और क्यू जो है आपका क्वांटिटी है। तीन चीजें हैं। डिजायर्ड डोज जो डॉक्टर ने लिखी है, डॉक्टर ने लिखी है, ए मार्केट में अवेलेबल है। अब डॉक्टर ने क्या दिया, यहां दिया आपका 7.5 मिलीग्राम, अवेलेबल कितनी है 10 मिलीग्राम इन 1 एम एल। बस ये किया तो हमारा आंसर आ गया बी सी 0.75। हाँ सी कितने लोगों ने जवाब दिया? Yes, very nice, C is the correct answer. Bhagwati Vishnu, Khushboo, Shashi Mangla, Dimple Naveen, Harish Luna, Mahendra, C very nice, C बिल्कुल सही जवाब है और सटीक जवाब है। चलिए अगली बात, अगली इंपॉर्टेंट बात, नेक्स्ट जो है penicillin V 250 milligram 8 hour is prescribed for a child with respiratory infection. The child weight is 20 kg. The safe pediatric dose is 25 to 50 milligram per kg per day. The nurse determined that. ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन है। देखते हैं कितने लोग सही जवाब देते हैं। नहीं, बिल्कुल डिलीट नहीं करेंगे बेटा, क्लास डिलीट नहीं करेंगे, डोंट वरी, क्लास डिलीट नहीं करेंगे, डोंट वरी। चलेगा, बताइएगा। There is not enough information to determine the safe dose. Option B, the dose is within the safe dose range. Option C, the dose is too low, the dose is too high. क्या होगा जवाब बच्चों, फटाफट बताइएगा क्या होगा जवाब। अब ऐसे क्वेश्चन का हम तोड़ कैसे निकालेंगे? 250 मिलीग्राम है और 8 आवरली है, मतलब टोटल 24 घंटे में कितना हुआ डोज? 24 घंटे में कितना हुआ? 24 घंटे में हुआ 750 मिलीग्राम। चलो, तो टोटल एक दिन का डोज बच्चे का हमारा निकल गया 750। टीडीएस है ना, पर ओरल 8 आवर लिखा है, 250 मिलीग्राम पर ओरल एवरी 8 आवरली, तो टोटल 24 आवर का आ गया, आ गया हमारे पास 20, क्या आया 24 का 750। अब हमें निकालना है 25 टू 50, 25 टू 50। तो कितने किलो का है? 20 किलो का, 20 केजी इंटू 25, यह है आपका 500 मिलीग्राम। दूसरा पच-, 20 केजी इंटू 50, तो ये आपका आया 1000। तो बच्चे की डोज जो है वो किसके बीच होनी चाहिए? बच्चे की डोज जो है वो आपकी 500 से लगाकर 1000 के बीच होनी चाहिए। और बच्चे की डोज हमने निकाली कितनी आई? 750। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि this dose is within the safe dose limit. जो डोज दी गई है वो डोज सेफ लिमिट के अंदर है। Is that clear? तो ऐसे क्वेश्चन को आपको पहले देख लेना है, पूछा क्या है, पूछने के बाद आपको देखना है कि किस तरीके से डोज दे रखी है, उसके बाद आपको कैलकुलेट करनी है। तो आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए। इज दैट क्लियर गाइस? तो यहां तक की बातें आपको समझ में आ गई होगी। चलिए अगला सवाल, अगले सवाल पे आते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Next, an infant diagnosed with the meningitis is receiving 75 milligram IV 6 hourly. 75 milligram है और वो भी आईवी 6 आवरली है। When reconstituted with sterile saline, the vial contain 125 milligram per 1.2 ml. The nurse should administer what amount of the solution? तो यहां पर आपको desired dose and available dose ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो डिजायर्ड डोज कितना दिया है?
75 मिलीग्राम। अवेलेबल डोज कितना है, तो D upon A into Q. Desired dose है आपका कितना, तो डिजायर्ड डोज आपका है 75 मिलीग्राम, अवेलेबल डोज है आपका 125 मिलीग्राम इंटू कितनी क्वांटिटी में 1.2, 3 4, इज दैट क्लियर? 5, सॉरी, ठीक है, 3 इंटू 1.2 अपॉन 5, इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका आंसर आएगा सी व्हाट 0.72 एम एल। जो जवाब होगा आपका वो होगा 0.72 एम एल। कितने लोगों का जवाब दिया? 0.72, किसी का जवाब नहीं आया। कैलकुलेशन तो बेटा करनी पड़ेगी, है ना, कैलकुलेशन तो आपको करनी पड़ेगी। मैंने आपको सिंपल तरीका बता दिया है किस तरीके से सॉल्व करते हैं, but you should have clear कि कैसे हमें सॉल्व करना है। चलिए अगला question, next, ordered is 180 milligram of cefotaxime intravenously, available form is 500 milligram पर 5 ml। बस वही, और यहां पर ध्यान रखना what is the amount. Question देखना, क्वेश्चन बहुत प्यारा है, क्वेश्चन बहुत प्यारा है, बिल्कुल अनीता लेदर सही, सही जवाब। What is the amount of medication to be administered using a 2 ml syringe with a 10 division per ml? एक डिवीजन में, एक ml में 10 डिवीजन है, ये क्वेश्चन ने कहा है। पहले तो हमें डोज निकालनी पड़ेगी। डोज कैसे निकालेंगे? वही D upon A into Q, D upon A into Q, desired dose, available dose and quantity. Desired dose कितना है? 180, अवेलेबल 500 in 5 ml। Is that clear? अब यहां पर आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? यहां पर देखिएगा दैट इज 100 और ये आया आपका 1.8 ml, 1.8 ml। Is that clear? और यहां कहा है 1 ml equal to 10 division, 1 ml equal to 10 division. तो आप बड़े आराम से 1.8 ml के लिए कितने डिवीजन हुए? तो 1 के लिए तो 10 प्लस 0.8 के लिए 8, तो टोटल आपको कितने डिवीजन तक भरना है? 18 डिवीजन तक, 18 डिवीजन तक। कितना आया जवाब? दैट इज 18 डिवीजन, 18 डिवीजन। ये आपका सही आंसर होगा।
Is that clear? समझ गए बच्चों? हाँ बिल्कुल सही जवाब, यस सी बिल्कुल सही जवाब है। C is the correct answer, C बिल्कुल ठीक आंसर है। चलेगा नेक्स्ट, अगली बात कर लेते हैं। Identify the correct angle of insertion for different parenteral route. अब 25 डिग्री एंगल फॉर एससी, एससी के लिए अपन कितना देते हैं? एससी के लिए अपन कितना देते हैं? एससी के लिए अपन कितना देते हैं बताइएगा? That is SC 45 degree. और अगर आप स्किन को दोनों फिंगर के पिंच करके लगाते हो तो 90 डिग्री, ठीक है। अगली बात 15 डिग्री फॉर इंट्राडर्मल, इंट्राडर्मल के लिए कितना? 15 डिग्री, ठीक है, 15 डिग्री इंट्राडर्मल के लिए सही है। 60 डिग्री फॉर आईएम, ये भी गलत है, आईएम के लिए हम कितना यूज करते हैं? 90 degree angle. Next 30 degree for intramuscular, intramuscular के लिए कितना? 30 डिग्री है ना, ये भी गलत है क्योंकि हम लगाते हैं 90। तो सही जवाब क्या है? B is the right answer, बिल्कुल सही जवाब। शशि, पूजा अहलावत, समीर रोहिल्ला, वेरी नाइस, बहुत शानदार जवाब, अल्टीमेट। चलेगा अगला क्वेश्चन नेक्स्ट देखिएगा, 1 pint of 10% dextrose yield how many much energy. चलिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है देखते हैं, कितने लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
गुरुजी
हम्म,
यहाँ दो ही क्वेश्चन करके तो चार दस
कितना?
अच्छा।
हम्म, हम्म, हम्म। चलिए बताइएगा, 1 pint of 10% dextrose yield how much of calorie, कितने कैलोरी देंगे? इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे? 5% डेक्सट्रोज इन 100 एम एल, ठीक है, 10% डेक्सट्रोज इन 100 एम एल, तो 10% डेक्सट्रोज मतलब 10 ग्राम इन 100 एम एल। तो हमें कितना पूछा है? 1 पिंट। 1 पिंट का मतलब क्या हुआ? 1 पिंट का मतलब हुआ 500 एम एल। तो 500 एम एल में कितना होगा? 10 ग्राम 100 एम एल में है तो 50 ग्राम इन 1 पिंट, ठीक है। अब आपको याद रखना है क्या, सिंपल सा, 1 पिंट में पाँच, 50 ग्राम है तो 50 ग्राम की बात करें तो 1 ग्राम में कितनी एनर्जी होती है? 1 ग्राम कार्बोहाइड्रेट में कितनी एनर्जी होती है?
One gram carbohydrate equal to how much? That is four kilo calorie. One gram equal to four kilo calorie. एक ग्राम में चार किलो कैलोरी होती है और एक ग्राम में चार किलो कैलोरी तो चार इंटू पचास, तो टोटल आंसर आया आपका two hundred calorie. Right answer is your B. Very nice, B बिल्कुल सही जवाब है, B is the right answer. चलिए क्लास गाइस, आज क्लास यहीं तक है ना, आज क्लास यहीं तक, फिर मिलेंगे। समझ में आया बच्चों? समझ में आया? बताइएगा। वेट, समझ में आया? चलिए तो अब लेते हैं विदा। Bye bye, great time, good night.